Hello guys, myself Shubham Agarwal from team Ashish. तो अब अपन आ गए अपने नेक्स्ट विटामिन के ऊपर बी सेवन, ठीक है। इसका दूसरा नाम क्या है? बायोटिन। वही सबसे पहले थोड़ी बहुत केमिकल स्ट्रक्चर की बात करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें भी कोएंजाइम फंक्शन, उसकी डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशन देखेंगे, वैसे इसकी ज़्यादा कुछ नहीं है, और आरडीए और सोर्सेज देखेंगे, ठीक है। छोटी सी Video होने वाली है। इसका एक और नाम होता है विटामिन बी सेवन का anti egg white injury factor, ठीक है। अब ये क्यों कहते हैं ये आगे मैं डिस्कस करूँगा, ठीक है। ये MCQ पर्पज़ के लिए मैंने आपको पहले ही पहले ऊपर ऊपर बता दिया, ठीक है। अब अगर इसके स्ट्रक्चर की मैं बात करूँ तो इमिडाजोल रिंग होती है इसके अंदर। इमिडाजोल रिंग जो होती है fused with thiopentone ring, thiopentone ring, और इसमें साइड चेन होती है वेलेरिक एसिड की, ठीक है, with a valeric acid side chain, ठीक है। मैंने भी कभी याद नहीं किया स्ट्रक्चर और कभी पूछते भी नहीं है, पर फिर भी बताना, अपन सीक्वेंस में चलते हैं तो क्या पूरा किसी को ज़्यादा पढ़ना हो तो अपन हर चीज़ बता के चलते हैं, ठीक है। अब अपन मेन बात करते हैं कोएंजाइम एक्टिविटी की, ठीक है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसका एक्टिव फॉर्म यही नाम ही बायोटीन है, ठीक है। और अब बताओ बायोटीन कहाँ कहाँ पढ़ा था अपन ने, ठीक है। तो बायोटीन ही एक्ट एज कोएंजाइम कौन सी रिएक्शंस में? कार्बोक्सिलेशन रिएक्शंस में। याद आ रहा है कुछ? मैंने क्या बताया था कार्बोक्सिलेशन जहाँ जहाँ भी बताई थी, मैंने बताया था ए बी सी ध्यान रखो। कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन में एटीपी चाहिए होता है, बायोटिन चाहिए होता है, और कार्बोक्सिलेशन है तो सी ओ टू तो जुड़ेगा तो सी ओ टू चाहिए होता है, ठीक है। याद आ रहा है? अभी पूरा अच्छे से याद आएगा, ठीक है, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं कि biotin requiring reactions, biotin requiring carboxylation reactions, ठीक है। सब अपन ने देख रखी है, फटाफट से याद करो कौन कौन सी थी। सबसे पहली फैट मेटाबॉलिज्म में पड़ी थी एसेटाइल कोएंजाइम ए कार्बोक्सिलेज। क्या करता है ये? एसेटाइल कोएंजाइम में कितने कार्बन का? दो कार्बन का। इसमें एक सी ओ टू जोड़ रहा था और बन रहा था अपने पास मेलोनाइल कोएंजाइम ए। कहाँ पे पड़ा था? फैटी एसिड सिंथेसिस के अंदर, पहला स्टेप, रेट लिमिटिंग स्टेप, ठीक है। याद आया? नहीं आया तो डी नोवो सिंथेसिस पे जाओ Video पे और वहाँ देखो ये था कि नहीं था, ठीक है। मैंने वहाँ भी यही बताया था, ए बी सी याद रखना है, इसमें ए टी पी चाहिए, बायोटीन चाहिए और कार्बोक्सिलेशन है तो सी ओ टू तो ऐड होगा ही होगा, ठीक है। तो A B C, A T P, biotin, C O two, ठीक है। पहली रिएक्शन याद आ गई। दूसरा प्रोपियोनाइल कोएंजाइम ए कार्बोक्सिलेस, याद आया? ये क्या कर रहा था? प्रोपियोनाइल कोएंजाइम ए जो था आपका, उससे ये किसको कन्व-, किस में कन्वर्ट कर रहा था? मिथाइल मेलोनाइल कोएंजाइम ए कहाँ पे पढ़ा था? और चेन फैटी एसिड के अंदर, ठीक है। जो फाइनल एक बच रहा था और चेन का फैटी एसिड प्रोपियोनाइल में बदलता है, मिथाइल मेलोनाइल। आगे जाके ये क्या करेगा, वैसे ये इतना लिखना नहीं है, बस आपको रिएक्शन और एंजाइम का नाम लिख दोगे तो भी बहुत है, अपन बता रहे हैं सक्सिनाइल कोएंजाइम है और ये जाएगा क्रेब्स साइकिल में, ठीक है। और ग्लूकोज भी बना सकता है ये ग्लूकोनियोजेनेसिस के थ्रू, ठीक है। तो अपन ने पढ़ा था और chain fatty acids are gluconeogenic, glucogenic, ठीक है, वो बात ध्यान आ गई। इसमें भी ए बी सी बायोटिन की रिक्वायरमेंट, कार्बोक्सिलेशन और ए टी पी की रिक्वायरमेंट, कौन सा एंजाइम? प्रोपियोनाइल कोएंजाइम है, कार्बोक्सिलेस। तीसरा एंजाइम पायरुवेट कार्बोक्सिलेस, कहाँ पढ़ा था फटाफट बताओ, इसको तो बहुत अच्छे से पढ़ा था। क्या कर रहा है ये? पायरुवेट को ऑक्जेलो एसिटेट में कन्वर्ट करता है, पायरुवेट कार्बोक्सिलेस, और ये ऑक्जेलो एसिटेट फिर क्या करेगा? रिवर्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस, क्या? ग्लूकोनियोजेनेसिस, ठीक है। तो ये मेन इंपॉर्टेंट आपकी ये तीन रिएक्शंस आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब दिक्कत क्या होती है कि मैंने A B C A B C A B C इतना कर दिया कि आप ए बी सी के आगे बढ़ ही नहीं पाते। तो हर कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन बायोटिन डिपेंडेंट नहीं होती, कुछ ऐसी रिएक्शन है जो बायोटिन इंडिपेंडेंट कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन है, ठीक है। तो वो एक्सेप्शन हर चीज़ में होता है, ठीक है, एक्सेप्शन अपन में भी होता है और हर चीज़ में होता है। तो बायोटिन इंडिपेंडेंट कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन, ठीक है, और एक्सेप्शन वाइवा वाले का प्यारा होता है, ठीक है। वाइवा जो वाइवा लेता है उसको एक्सेप्शन से प्यार होता है, तो वो बोलता है बायोटिन इंडिपेंडेंट रिएक्शंस बताओ, बता देंगे, पढ़ रखी है वो भी अपन ने। कार्बामोइल फॉस्फेट सिंथेटेज, ये एंजाइम कहाँ आया था बताओ, पहले तो बताओ इसके कितने फॉर्म होते हैं। दो फॉर्म होते हैं, सी पी एस वन और सी पी एस टू, ठीक है। सी पी एस वन कहाँ पे पढ़ा था अपन ने? यूरिया सिंथेसिस के अंदर पहला स्टेप, और C P S two pyrimidine de novo synthesis of pyrimidine के अंदर, ठीक है। तो ये जो होती है, इनमें जो कार्बन, अ, कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन जो होती है C P S one, C P S two, इनमें भी सी ओ टू ऐड हो रहा था ना, बट ये जो है ये आपकी बायोटिन इंडिपेंडेंट रिएक्शन है। दूसरा एक याद रखे तो ये रख लेना कि मेलिक एंजाइम जो होता है, मेलिक एंजाइम जो आपका पायरुवेट को मेलेट में कन्वर्ट करता है, ये भी बायोटिन इंडिपेंडेंट रिएक्शन है। और तीसरा अपन ने वन कार्बन मेटाबॉलिज्म में पढ़ा था addition of C O two to form C six purine ring, ठीक है। प्यूरिन की रिंग में जो सी सिक्स बन रहा था सी ओ टू के जुड़ने से, वो भी बायोटिन इंडिपेंडेंट था। और अभी अपन ने एक विटामिन में पढ़ा, बताओ कौन सा? गामा कार्बोक्सिलेशन। किस में पढ़ा था गामा कार्बोक्सिलेशन? विटामिन के के अंदर, ठीक है। गामा कार्बोक्सिलेशन हो रहा था ना ग्लूटामिक एसिड रेसिड्यूज का, तो वो भी बायोटिन इंडिपेंडेंट था। वहाँ मैंने कुछ बोला था एबीसी आपको कि बायोटिन चाहिए, एटीपी चाहिए, बोला था? नहीं बोला था, ठीक है। जाके देखो बोला था कि नहीं बोला था, नहीं बोला था, ठीक है। तो ये इसके कोएंजाइम फंक्शन हो गए, ठीक है। अब इसमें एक बात और अपन ऊपर लिखना भूल गए, बायोटिन एंटागोनिस्ट, वो भी एक बात अपन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो उसकी बात करते हैं अपन, बायोटिन एंटागोनिस्ट, ठीक है।
तो बायोटीन एंटागोनिस्ट क्या होता है, कौन सा होता है? बायोटीन एंटागोनिस्ट होता है एविडीन। बायोटीन का बिल्कुल अपोजिट होता है ये, और ये किस में होता है? एग वाइट के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। जो एग आप खाते हो वो एग में जो बाहर वाइट वाला पार्ट दिखता है उसमें तो बायो एविडीन होता है। एग के अंदर ये बात ध्यान रखना कि एग वाइट जो होता है, बाहर वाइट वाला पार्ट होता है, उसके अंदर होता है एविडीन, और जो एग योक होता है अंदर का उसके अंदर होता है आपका बायोटीन, ठीक है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट, और ये बायो एविडीन जो है ये बायोटीन का एंटागोनिस्ट है, ठीक है। तो अभी अपन बात कर रहे हैं बायोटीन के एंटागोनिस्ट की, यानी कि एविडीन की, ठीक है। तो एविडीन जो है इसकी ग्रेट एफिनिटी होती है, ग्रेट एफिनिटी फॉर बायोटीन। इसीलिए रॉ एग खाने, अगर किसी पर्सन रॉ एग खा रहा है, मतलब अनबॉइल्ड एग खा रहा है, बिना बॉईल किए एग को खा रहा है, तो उसमें बायोटीन की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि बॉईल नहीं किया तो बाहर वाला एग वाइट वाला पार्ट है उसमें क्या है, एविडीन है, बायोटीन का एंटागोनिस्ट है, ठीक है। तो इसलिए बायोटीन की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। इसीलिए मैंने शुरू में आपको बताया था कि इसको कहते हैं anti egg white injury factor. तो ये इसको कहने का मतलब यही है, ठीक है। और मैं अगर बात करूँ तो ये एविडीन जो होता है ये हीट लेबाइल होता है, ठीक है, हीट से डिस्ट्रॉय हो जाता है, इसीलिए आप बॉईल कर लो एग को तो ये जो एविडीन है ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा और आपको बायोटीन की डेफिशिएंसी नहीं होगी, ठीक है। इसलिए एग बॉईल करके खाने चाहिए, ठीक है। Avidin is heat labile and boiling of egg will neutralize its inhibitory activity. और एक बात ध्यान रखना कि वन मॉलिक्यूल जो एविडीन का है वो कंबाइन करता है चार मॉलिक्यूल ऑफ बायोटीन के साथ, ठीक है। और इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि ये एफिनिटी जो होती है बिटवीन एविडीन एंड बायोटीन ये बहुत ज़्यादा ग्रेटर है, मोस्ट स्ट्रॉन्गर एफिनिटी होती है देन एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शंस। जो एंटीजन और एंटीबॉडी की जो एफिनिटी होती है उनसे भी ज़्यादा इसकी एफिनिटी होती है, इसलिए इसको अपन यूज़ लेते हैं एलाइजा के अंदर और डीएनए लेबलिंग के अंदर इसका यूज़ लेते हैं अपन, ठीक है। ये आप आगे पढ़ोगे तो आपको और समझ आएगा, पर ये बात ध्यान रखना कि इनकी एफिनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होती है than most of the antigen antibody reactions and hence they are used as ELISA and DNA labelling. क्या करते हैं कि बायोटीन को लेबल कर देते हैं न्यूक्लियोटाइड पे और वो फिर डीएनए में इनकॉर्पोरेट हो जाएगा, ठीक है। और फिर एविडीन क्या होगा, एविडीन उसको फिर फिक्स्ड बायोटीन है वो रिएक्शन करवा के एविडीन के साथ बायोटीन और एविडीन की क्योंकि स्ट्रॉन्गर एफिनिटी है और उससे अपन पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो वो सब सिस्टम है अपन और आगे मॉलिक्यूलर और वो पढ़ेंगे जब देखेंगे। तो ये बायोटीन एंटागोनिस्ट की जो जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने बता दी। एग वाइट के अंदर क्या होता है, योक के अंदर क्या होता है, रॉ एग नहीं खाना चाहिए, उससे बायोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो क्यों हो जाती है, इसको क्या बोलते हैं, anti egg white injury factor. और ये हीट लेबाइल होता है, बॉइलिंग से डिस्ट्रॉय हो जाता है, ठीक है। तो अब अपन बात करते हैं इसकी डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशंस की, ठीक है।
अब अपन इसकी डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशंस पढ़ते हैं। तो इसमें कुछ खास डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशन नहीं है। एक ये बात ध्यान रखना है कि ये क्यों दिखती है, due to prolonged usage of antibiotics, ठीक है। अगर प्रोलॉन्ग्ड यूज़ कर रहे हैं आप एंटीबैक्टीरियल सब्सटेंस या एंटीबायोटिक्स ज़्यादा ले रहे हैं तो इसकी डेफिशिएंसी देखने को मिल सकती है। और डेफिशिएंसी में होगा क्या, न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस, न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशन जैसे कि हेल्यूसिनेशंस, और क्या क्या होगा, डर्मेटाइटिस, स्किन के फीचर्स दिखेंगे, डर्मेटाइटिस, और क्या होगा, एट्रोफिक ग्लोसाइटिस और मसल पेन, ठीक है, और एनोरेक्सिया, भूख नहीं लगेगी, ठीक है। तो ये कुछ इसके कॉमन फीचर्स है डेफिशिएंसी के, कुछ ज़्यादा ऐसी खास डिजीज़ वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर इसकी आरडीए की बात करें अपन तो आरडीए इसका approximately thirty to forty microgram per day होता है। और सोर्सेज की अगर मैं बात करूं तो ये किस में प्रेजेंट होता है, सबसे पहले अपन ने बताया एग योक के अंदर प्रेजेंट होता है, एग वाइट के अंदर नहीं, एग योक अंदर वाला पार्ट, ठीक है। और नॉर्मल बैक्टीरियल जो होते हैं गट के अंदर, नॉर्मल बैक्टीरियल फ्लोरा गट के अंदर होते हैं, वो भी इसको बनाते हैं बायोटिन को, ठीक है। आधे से ज़्यादा तो वही बना लेते हैं, इसलिए इसकी डेफिशिएंसी ज़्यादातर देखने को मिलती भी नहीं। और लीवर हो गया, ईस्ट हो गया, पीनट्स हो गए आपके, सोयाबीन हो गई, मिल्क हो गया, उसके अंदर भी ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये बायोटिन में अगर आपको पढ़ना है तो biotin dependent reactions, carboxylation reactions पढ़नी है, ठीक है। और बायोटिन इंडिपेंडेंट रिएक्शंस कौन सी होती है वो पढ़नी है, ठीक है। ये मेन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी डेफिशिएंसी और ये एविडीन की दो चार बातें अपन ने बताई है, MCQ fill in the blanks के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये अपना beta, vitamin B7 biotin complete हुआ, ठीक है। मिलते हैं अगली Video में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।